Hello friends, Pm kisan yojana में आपका बहुत बहुत स्वागत है। pm kisan SammanNidhi योजना का जो ऑप्शन है यहाँ पे वन फैक्ट्री स्टेट है, इसमें बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं और बहुत बड़ा बदलाव किया गया है, जिससे किसानों को काफ़ी सारा बेनिफिट यहाँ पर हो सकता है। और यहाँ पे आप अपनी कोई भी डिटेल्स को अगर यहाँ पे अपडेट करना चाहते हैं तो वो भी अपडेट कर सकते हैं। वन फैक्ट्री स्टेट में ये ऑप्शन आ गया है। आज मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, आपको अपने आधार कार्ड से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल लेना है और कोई डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करनी है तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। आप वीडियो अंत तक देखना, छः मिनट की वीडियो है। अगर आप कंप्लीट वीडियो देख लेते हैं तो आप अपना स्टेट भी चेक कर पाएंगे और यहाँ पे जो डिटेल्स है वो भी यहाँ पे कर पाएंगे। ई के वाई सी से लेके एजिलिटी की बात करें, सारा कुछ मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, क्योंकि वन फैक्ट्री स्टेट में बहुत बड़ा अपडेट यहाँ पर आ चुका है और किसानों का काफ़ी सारा बेनिफिट यहाँ पर होने वाला है। तो सब कुछ आपको यहाँ पे दिखाऊंगा लाइव प्रूफ के साथ में। मेरे साथ बने रहिएगा अंत तक। छः मिनट की वीडियो है, छः मिनट तक आप रहेंगे तो सब कुछ समझ जाएंगे। मेरा नाम है राजू गंगवार, आप देख रहे हैं pm kisan yojana चैनल। चैनल को सब्सक्राइब करें। किसान भाइयों, जैसे ही हम वन फैक्ट्री स्टेट पे ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, जहां पे रजिस्ट्रेशन नंबर है तो आप यहां से कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो your registration number पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर पर, तो आपके सामने एक इंटरफेस यहाँ पर और ओपन हो जाएगा। वीडियो अंत तक देखना किसान भाइयों, बड़ा इंटरेस्ट वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पे मैं, और जो आपके बहुत काम आने आने वाली है। ठीक है, तो चलो हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक करा, क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं आप दो प्रकार से जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर आधार नंबर के थ्रू या रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू आप अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको आज रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आधार के थ्रू निकाल कर दिखाऊंगा। वहाँ पे हमने आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर जो है आधार नंबर जो है वो मैं आपको यहाँ पर डाल के दिखाने वाला हूँ। किसान भाइयों, बिल्कुल भी कट मत करना, नहीं तो आप समझ नहीं पाएंगे। आप मुझे कमेंट्स करेंगे तो मैं समझ जाऊंगा कि आपने वीडियो अंत तक बिल्कुल नहीं देखा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, रजिस्ट्रेशन नंबर निकालने के लिए हमें आधार का यूज करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे आधार नंबर है उसको यहाँ पर हम डाल लेते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे आप देख सकते हैं, और कैप्चा भी मैंने यहाँ पे फिल कर दिया है। अब गेट ओ टी पी पे हम क्लिक करेंगे, आपके पास में एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा जिसको आपको यहाँ पे फिल करना है। आप देख सकते हैं आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाएगा। जो आधार नंबर होगा वो यहाँ से हटा देगा और O T P has been send your Aadhaar registration mobile number, जो आधार से मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओ टी पी यहाँ से सेंड किया जाएगा, जिसको आपको यहाँ पर इंटर भरना है। यानी यहाँ पे जो ओ टी पी देख रहे हैं इसको आपको फिल करना है, बराबर यहाँ पर डालना है आपको। ठीक है, गलती मत करना। ठीक है, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आधार से मिला होना चाहिए, मोबाइल नंबर से लिंक होना कंपलसरी है। अगर लिंक नहीं है तो अभी जाकर लिंक करवा लो किसान भाइयों। और रजिस्टर नंबर निकाल के दिखाऊंगा, उसमें जो भी एडिट करना है वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। लाइव प्रूफ के साथ में सब कुछ मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। तो देखिए मेरे पास जो है ओ टी पी आ चुका है। अब मैं यहाँ पर एक किसान भाई का ओ टी पी आपको यहाँ पर डालकर दिखा देता हूँ।
यहाँ पर आप चेक भी कर सकते हैं। देखिए आप सारा कुछ यहाँ पे एक बार और मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देखेंगे ओ टी पी डालने के बाद में आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पे आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा आपको। यहाँ पर देखिए डेट भी आपको मिलेगी और आपका किस तारीख को आपने रजिस्ट्रेशन किया है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद में फादर नेम आपका कुछ नहीं है तो ये भी आप अपडेट कर सकते हैं। विलेज क्या है आपका, मोबाइल नंबर क्या है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पर अपडेट करने की बात करें तो अपडेट your details पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी अपडेट कर सकते हैं, नहीं तो आप एलिजिबिलिटी स्टेटस है यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लैंड सीडिंग यस है, ई के वाई सी भी यस है, आधार अकाउंट सीडिंग अकाउंट जो है स्टेटेड है वो भी यस है, यानी अकाउंट नंबर आधार से लिंक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, और कुछ अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक हेलक यहाँ पे जाकर आप कर सकते हैं, नहीं तो यार व्यू अकाउंट डिटेल्स भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं अभी आपको वो भी दिखाऊंगा यहाँ पे करके। उसके बाद में लेटेस्ट इंस्टॉलमेंट डिटेल्स आप देखना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। जबकि देखेंगे एफ टी ओ आपको दिख रहा होगा ग्रीन यस है, यहाँ पे एफ टी ओ जनरेट यहाँ पे हो गया। पेमेंट का स्टेटस आप देख सकते हैं तेरहवीं इंस्टॉलमेंट डन हो चुकी है, यानी बारहवीं इंस्टॉलमेंट डन हो चुकी है। उसके बाद में आप यहाँ पर देखेंगे किस बैंक में गई है, यू टी आर नंबर भी आप देखेंगे यहाँ पे अकाउंट नंबर का आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे क्रेडिट की डेट भी आपको देखने को मिलेगी, सत्ताईस दो दो हज़ार तीन को मिला है। तो यहाँ पे बहुत बड़ा चेंजेस किया गया है, यहाँ पे आप सारा कुछ देख सकते हैं। अगर यहाँ पे आप कोई भी डिटेल्स अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट your details पे जाकर अपडेट भी आप कर सकते हैं। तो बहुत बड़ा चेंजेस यहाँ पे करा गया है। यहाँ पे अगर आप व्यू अकाउंट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको आपकी जो पर्सनल डिटेल्स है वो भी आपको यहाँ पर दिखा देगा। मैं आपको व्यू करके दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे आपका सारा कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। इंस्टॉलमेंट का पैसा मिलेगा, आधार मिलेगा, बैंक का नाम मिलेगा, अकाउंट नंबर भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, सिक्योरिटी के तौर पर ब्लर है। ठीक है, तो यहाँ से आप जाके देख सकते हैं। और कोई भी आप यहाँ पर अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे आपको सारा कुछ बताया है, सब कुछ यहाँ पे इंस्टॉलमेंट से लेके आपको तेरह इंस्टॉलमेंट कुछ इस प्रकार की दिखाई देंगी, जो कि पहले कुछ और दिखती थी आपको एक साथ में दिखती थी, अभी यहाँ पे कुछ इस प्रकार की दिखेंगी। जैसे अभी तेरह इंस्टॉलमेंट में दिखेंगे एफ टी ओ प्रोसेस, अभी गुणा का चिन्ह आ रहा है, मतलब नो है। अभी इनको जो तेरहवीं इंस्टॉलमेंट का पैसा नहीं मिला है, बारह इंस्टॉलमेंट का पैसा मिला है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इनका नो दिख रहा है। तो इसी प्रकार से आपको भी अपना स्टेटस चेक कर लेना है किसान भाइयों, और जो भी प्रॉब्लम है आपको तो उसको अभी सुधार लेना है, क्योंकि ये वेबसाइट में अपडेट आ गया है। अपना अकाउंट नंबर निकालकर, आधार नंबर निकालकर सारा कुछ आप यहाँ पर देख सकते हैं। ई के वाई सी भी, लैंड सीडिंग की बात करें तो वो भी यस हो चुकी है, bank account number seeding status yes हो चुका है। ई के वाई सी भी आप देख सकते हैं यस इस प्रकार का दिखाई देगा। और यहाँ पे देख सकते हैं already speaking please check here, यहाँ पे क्लिक करके आप और भी डिटेल्स यहाँ पर फिल कर सकते हैं जो भी आपकी मिस्टेक है। और यहाँ पे आप नीचे की ओर में एक डिस्क्लेमर भी लिखा हुआ है, Aadhaar number, your bank account number, ये भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ये भी आप देख सकते हैं। सारा कुछ यहाँ पर जो है वो पूरा चेंजेस कर दिया गया है। इस जो pm kisan सम्manNidhi योजना का स्टेट है उसमें बहुत कुछ चेंजेस किया गया है। तो किसान भाइयों, आपको स्टेट में क्या प्रॉब्लम आ रही है, या फिर आपके पास ओ टी पी नहीं आ रहा है, या फिर आपको और कोई समस्या आ रही है, आप मुझे कमेंट्स कीजिएगा, मैं आपके यहाँ पे हेल्प करूंगा और फॉर्म भी एडिट हो जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही था, बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद भारत।